Alpha male, feminism, violence और न जाने कितनी सारी कंट्रोवर्सी आ रही है। अभी अपकमिंग जो 1 दिसंबर को मूवी लॉन्च हुई है, रिलीज हुई है, संदीप रेड्डी वांगा की ब्लॉकबस्टर मूवी, जिसके लीड रोल पे थे सुपरस्टार रणबीर कपूर। जी हाँ, आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं, मैं बात कर रही हूँ मूवी animal के बारे में। तो animal Movie वही मूवी है जिसने अभी अपने पहले ही दिन कुछ 63.80, दूसरे दिन 66 पॉइंट समथिंग, तीसरे दिन 77 पॉइंट समथिंग, कुल मिलाकर पूरे वीक में 33.337 पॉइंट समथिंग का करोड़ का बिजनेस कर चुकी है। और अच्छा पैसा कमाने के साथ साथ इस मूवी ने काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी बटोरी है। लेकिन यहाँ पे मैंने जितनी भी वीडियोस देखे, सभी वीडियोस में मैंने इसके नेगेटिव साइड ही इसका देखा है। लेकिन क्या यहाँ पे संदीप रेड्डी साहब ने इस मूवी को क्यों बनाया है? कुछ लोगों का कहना है कि जब उन्होंने कबीर सिंह जैसी मूवी बनाई थी तो लोगों ने उसे वॉयलेंस कहा था। तो उस टाइम उसने कहा था कि आप इसे वायलेंस कर रहे हो, I will show you what is the real violence. And now उन्होंने ये मूवी animal Movie बना के ये बात प्रूव कर दिया कि वायलेंस क्या है। क्या सच में उनके मूवी बनाने के पीछे का रीजन ये था, या फिर उनके मूवी बनाने के पीछे सिर्फ पैसा बटोरना था, या फिर वो अपने मूवी के थ्रू समाज को कुछ मैसेज देना चाह रहे हैं? कहते हैं फिल्में समाज का आईना होती है और फिल्मों में हमें वही दिखाया जाता है जो हमारे सोसाइटी में, हमारे समाज में हो रहा होता है। तो क्या सच में इतना वायलेंस हमारे समाज में है? हम इतने वायलेंस के बीच रह रहे हैं? क्या है फेमिनिज्म, अल्फा मेल और क्या है इतनी सारी कंट्रोवर्सी बटोरने के पीछे इस मूवी का राज? इन सब चीज़ों के बारे में आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। So hey guys, I am Monika और आप देखना शुरू कर चुके हैं अपने यूट्यूब चैनल को। तो चलिए आज हम animal Movie के कुछ उस पहलू में बात करते हैं जिस पहलू की तरफ अभी तक किसी ने भी नहीं देखा है। सभी इस मूवी के कंट्रोवर्सी मतलब सभी की राय इस मूवी में जो है वो, मैंने जितनी भी वीडियोस देखी, इसका जितना भी रिव्यू देखा, सब इनके बारे में नेगेटिव ही बता रहे हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि फिल्में जो हैं वो समाज का आईना होती है। फिल्मों में वही देखने को मिलता है जो हमारी सोसाइटी में हो रहा होता है। एक 5 साल के बच्चे के लिए उसके लाइफ में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या रहता होगा? उसके खुद के शौक, उसे बाहरी दुनिया की कुछ भी खोज खबर नहीं रहती है। लेकिन एक 5 साल का बच्चा जिसे माइकल जैक्सन काफ़ी ज़्यादा पसंद है, वो उसका शो छोड़कर भागता हुआ जाता है क्योंकि उसे अपने पापा का बर्थडे विश करना होता है। वो बहुत ही खुशी से अपने पापा के पास जाता है, लेकिन होता क्या है, अपने वर्कहोलिक पिता के द्वारा उस बच्चे को हमेशा की तरह नज़रअंदाज कर दिया जाता है और उस बच्चे का ये दिखाना कि वो अपने पापा से कितना प्यार करता है कहीं ना कहीं दब जाता है। और ये दिखाने के चक्कर में वो बच्चा धीरे धीरे बच्चा से युवा अवस्था पे आते आते वो पता नहीं कैसे animal बन जाता है। कहते हैं जब इंसान को सही समय पर अपनों का प्यार नहीं मिलता है तो वो अपनी वैलिडेशन को प्रूव करने के लिए animal बन जाता है। वो animal जो कुछ भी कर सकता है अपने आप को प्रूव करने के लिए कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ। और कुछ ऐसा ही दिखाया गया है the blockbuster movie, जिसके जैसा कि मैंने पहले ही आपको बताया कि संदीप रेड्डी की ब्लॉकबस्टर मूवी animal, जिसके लीड रोल पे है सुपरस्टार रणबीर कपूर। तो यहाँ पे विक्टिम कौन है, रणबीर कपूर या उसके फादर अनिल कपूर? यहाँ पे इस मूवी में जो मेन चीज़ दिखाया जा रहा है ना, वो कहीं ना कहीं आज की सोसाइटी में, आज के समय में हमारे साथ हो रहा है। हम अपने एज अ पेरेंट हम अपने बच्चों के साथ भी यही कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं यहाँ पे ये पिक्चर ये बतलाने की कोशिश कर रही है कि आने वाले 1-2 साल में हमारा जो फ्यूचर है वो ऐसा ही कुछ होने वाला है अगर हम अभी नहीं सुधरे तो। क्योंकि कहीं ना कहीं हार्श पेरेंटिंग, बच्चों को इग्नोर करना या फिर पेरेंट्स का अपने करियर में ज़्यादा बिजी रहने के चक्कर पे बच्चों पे ध्यान ना देना, क्या ये सही है? यहाँ पे मैं मूवी के स्टोरी के बारे में बात नहीं कर रही हूँ क्योंकि मूवी की जो मूवी रिलीज हुए काफ़ी ज़्यादा समय हो चुका है और इसकी स्टोरी लगभग सभी लोगों को पता है। मैं यहाँ पे सिर्फ अपना ओपिनियन बता रही हूँ, कमेंट करके आप भी बताइएगा कि आपका ओपिनियन क्या है। मेरे अनुसार इस मूवी में जितना भी चीज़ दिखाया गया है, यहाँ पे वायलेंस का मतलब सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ आता है। इस मूवी का ओवरऑल मुझे बस इतना ही समझ में आया है कि अगर उस बच्चे के वर्कहोलिक फादर ने उस बच्चे के बचपन में ही उसे वो प्यार, वो मान दिया होता जिसको वो डिज़र्व करता है, तो उसे अपने पिता के प्रति अपने प्यार को दिखाने के लिए animal बनने की ज़रूरत नहीं थी। और कहीं ना कहीं हम भी अपने आने वाले समय को ऐसे ही animal बनने के रास्ते में धकेलते जा रहे हैं। तो समय रहते अगर आप ये मूवी देखे हैं तो कुछ सीखने की ज़रूरत है। समय रहते हैं अगर हम अपने 24 घंटे में से 1 या 2 घंटे अगर हम अपने बच्चे को दे रहे हैं तो इसमें कुछ गलत नहीं है, क्योंकि अगर हम बच्चों को प्रॉपर टाइम ना दें तो बच्चों का मेंटल और फिजिकल, साइकोलॉजिकल सभी तरह के डेवलपमेंट में काफ़ी ज़्यादा असर पड़ता है। ओवरऑल हम कह सकते हैं कि बच्चों के डेवलपमेंट के लिए, मेंटल और फिजिकल डेवलपमेंट के लिए पेरेंट्स का बहुत ज़्यादा हाथ होता है और इसके लिए आपको अपने बच्चों के साथ समय बिताने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। ओवरऑल इस पूरी मूवी से एक ही चीज़ मेरे नज़र में आई है कि एक वर्कहोलिक फादर की वजह से एक बच्चे के मेंटल और साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट में किस प्रकार की प्रॉब्लम आती है वो देखने को मिलता है कि बच्चा अपने आप को ही ऐसा animal बन गया है। आपकी क्या राय है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं कल एक दूसरे वीडियो में, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। Bye bye, take care.